लोकसभा चुनाव में हार के बाद कमलनाथ सरकार ने पुलिस महकमे में बड़ी सर्जरी कर दी है। हार के बाद भोपाल आईजी सहित 13 जिलों के पुलिस कप्तानों पर गाज गिरी है। सरकार ने कुल 37 आईपीएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। एक साथ हुए इतने तबादलों को बीजेपी ने एक बार फिर मुद्दा बना लिया है। पहले से ही कमलनाथ सरकार पर तबादला उद्योग चलाने का आरोप लगाने वाली बीजेपी ने फिर आरोप लगाया है कि तबादलों से सरकार पैसे कमा रही है।
देखिए, इन्होंने कहा था रोजगार देंगे, रोजगार नहीं दिया, दिया तो कांग्रेस के दलालों को और कांग्रेस के विधायकों को। तबादले में पैसे लो, पोस्टिंग इधर से उधर करवाओ, तबादला उद्योग फले और फूले। और वो तबादला उद्योग जब फल फूल जाए, पैसा आ जाए, तो मुख्यमंत्री निवास हवाला उद्योग में बदल जाए। क्योंकि हमने जब आयकर विभाग का जो ऑडियो देखा है, ऑडियो जो सुना है, उसमें सीधा सीधा स्पष्ट आरोप है कि ये पैसा यहाँ से यहाँ ले जाओ, मतलब हवाला कर रहे हैं मुख्यमंत्री जी का कार्यालय। अब मुख्यमंत्री कार्यालय नहीं, हवाला, बड़ा हवाला उद्योग का कार्यालय है। पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से इतना पैसा आया, एआईसीसी में भेज दो, सिंचाई विभाग से इतना पैसा आया, इस कैंडिडेट को दे दो। तबादला उद्योग से पैसा कमाओ और हवाला उद्योग के माध्यम से उसको अपने लोगों में वितरित करो।
हालांकि सरकार बीजेपी के आरोपों को सिरे से खारिज कर रही है। राज्य सरकार में मंत्री पी सी शर्मा उल्टे पिछली बीजेपी सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। पी सी शर्मा की माने तो बीजेपी सरकार के दौरान पैसों के दम पर तबादले होते थे, जबकि अब तबादलों को नियम और कायदों से किया जाता है।
निश्चित तौर पर जो प्रशासनिक अधिकारी, कलेक्टर, एसपी या जो और हैं आईजी वगैरह, IAS-IPS, जो कई सालों से एक ही जगह पर थे, तो निश्चित तौर पर प्रशासन में कसावट लाने के लिए और अच्छी इफिशियंसी से काम हो सके, तो ये part and parcel of the government है कि लोगों को लाना है, उनको दूसरी जगह ले जाना है, कहाँ उनका बेस्ट उपयोग हो सकता है। वो कमलनाथ जी ने बहुत अच्छे तरीके से किया है और बहुत कम 60-70 पूरे प्रदेश के अंदर, जहाँ हज़ारों IAS-IPS हों, छोटी बात है। और मैं समझता हूँ कसावट के लिए और भी जो किया जाएगा, हम लोग उसका समर्थन करेंगे। और भारतीय जनता पार्टी के ज़माने में तो पैसे लेके होती थी पोस्टिंग, कमलनाथ जी और कांग्रेस के ज़माने में ये कोई इस तरह के मामले नहीं है, सीधे जो जिसकी जहाँ उपयोगिता वहाँ उनको पोस्टिंग की जा रही है। तो ये सौ सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, वो मामला है भारतीय जनता पार्टी।
लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद से ही माना जा रहा था कि सरकार अधिकारियों से खुश नहीं है। ऐसे में तबादले होने तो तय थे, लेकिन इतने बड़े पैमाने पर आईपीएस अधिकारियों के तबादलों का अंदाजा किसी को नहीं था। वैसे कुछ ही महीनों बाद राज्य में नगर निकाय के चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में ये माना जा रहा है कि कमलनाथ सरकार जनता के बीच अपनी इमेज को साफ करने की कोशिश कर रही है। भोपाल से रवीश पाल सिंह की रिपोर्ट।